समुंदर तले दफ्न एक रहस्य इतिहास के पन्नों में दर्ज एक ऐसी दुखत घटना जिसने संपूर्ण विश्व को हिला कर रख दिया ये घटना उस जहाज की है जिसे सदी का सबसे विशाल और कभी न डूबने वाला जहाज कहा जाता था इसका नाम है RMS Titanic दोस्तों टाइटानिक की कहानी शुरू होती है 19 वी शताबदी की शुरुआत से उस समय जर्मन और ब्रिटिश में होड मची थी बड़े बड़े जहाज का निर्मान करने की इसलिए ब्रिटेन सरकार ने एक ऐसा जहाज बनाने का फैसला लिया जिसकी सजावट और कद एक आलीशान महल से भी बड़ा हो जो इस सदी का सबसे बड़ा जहाज कहलाए इसलिए ब्रिटेन सरकार ने वाइट स्टार लाइन कंपनी को जहाज बनाने के लिए करोडो डॉलर का लोन दिया इसके बाद 31 मार्च 1909 में नौर्थ आईरलेंड के बेलफास्ट में शुरू हुआ टाइटानिक का निर्मान लगभग 15,000 इंजिनियर और कारीगरों ने 3 साल कड़ी महनत करके पानी में चलता एक भव्य और आलीशान जहाज तयार किया इस जहाज को 16 अलग-अलग कंपार्टमेंट्स में बनाया गया था जो पूरी तरह से वाटर टाइट थे इसकी इसी खूबी के कारण ही इसे अंसीकेबल जहाज कहा जाता था दो अप्रेल 1912 को टाइटानिक बन कर तयार हो जुका था इस जहाज की भव्यता का एहसास जितना बाहर से होता था अंदर जाकर वो दुगना हो जाता था वाइट स्टार लाइन ने जब यूरोप और अमेरिका के बीच टाइटानिक की सेवाओं का एलान किया तो लोग इसकी पहली यात्रा को लेकर रुमान चित हो उठे 10 अप्रेल 1912 को टाइटानिक 920 यात्रियों के साथ इंग्लेंड की साथ हैंटन से न्यू यूर्क की तरफ निकल पड़ा कहा जाता है कि जिस समय टाइटानिक अपनी पहली यात्रा के लिए तयार था तब इसे देखने के लिए एक लाख से अधिक लोग बंदरगाह पर आये थे साथ हैंटन से निकल कर टाइटानिक 42 किलोमीटर प्रतिगंटे की रफतार से शाम को शेबोर्ग फ्रांस पहुचा और यहां से 274 यात्रियों को लेकर टाइटानिक कुईन्स टाउन आयरलेंड पहुचा और यहां से भी 123 यात्रियों को लेकर टाइटानिक अपने अंतिम पर न्यूयोर्क के लिए रवाना हुआ टाइटानिक जब आइरलेंड से निकला तब टाइटानिक को उसके रास्ते पर आइसबर्ग मौजूद होने की पहली चेतावनी मिली लेकिन जहाज के कप्तान एडवर्ड जॉन स्मित ने इस चेतावनी पर कुछ खास ध्यान नहीं दिया और जहाज की रफतार कम नहीं की जो कि अपनी फुल स्पीड में समुद्र को चीरता हुआ आगे बढ़ रहा था रात होते होते कप्तान एडवर्ड स्मित को लगभग छे चेतावनी वाले संदेश अन्य जहाजों द्वारा दिये जा चुके थे लेकिन कैप्टन स्मित ना ही जहाज की रफतार कम करना चाहते थे और ना ही इन चेतावनी को गंभीरता से लेने वाले थे क्योंकि कैप्टन स्मित अपने आखरी रिटायर्मेंट और टाइटैनिक की प्रतिष्ठा में एक और रिकॉर्ड जोड़ना चाहते थे वे टाइटैनिक को विशाल जहाज होने के साथ इस सदी का सबसे तेज जहाज होने का दरजा भी दिलवाना चाहते थे 14 अप्रेल की उस अंधेरी रात को कैप्टन स्मित ने सुरक्षा बरतने के लिए जहाज के दो क्रू मेंबर्स फ्रेडरिक फ्लीट और रेगनाल ली को जहाज के उपर निगरानी के लिए तैनात किया ताकि वो किसी भी खत्रे की जानकारी तुरंट कैप्टन को दे सके उस रात समंदर एकदम शांत था आसमान में चांद नहीं था इसलिए उन्हें सर्फ तारों की हलकी रोशनी ही मिल रही थी तब ही अचानक 11.49 मिनिट पर निगरानी पर तैनात फ्रेडरिक फ्लेट ने जहाज के ठीक सामने एक काला सा पहाड देखा उन्हें बर्फ की चटान नहीं दिखी ये देख फ्रेडरिक तुरंट समझ गया कि टाइटानिक के सामने एक विशाल आइसबर्ग है फ्रेडरिक फ्लीट ने एक शन भी ना गवाते हुए तीन बार घंटा बजा दिया और फिर तुरंट फोन पर खबर दी बर्फ की चटान बिलकुल सामने हैं ये सुनते ही सारे अफसर जहाज को मोडने की कोशिश करने लगे अचानक हुए डिसिजन से कैप्टन ने टाइटानिक को उस बड़े आइसबर्ग से दूर ले जाने की सारी कोशिशें की लेकिन अफसोस ग्यारह बच कर चालीस मिनिट पर जहाज के राइट साइड का निचला हिस्सा उस बड़े आइसबर्ग से टकरा गया टकराव इतना जोरदार था कि इसने थर्ड क्लास में रहने वाले यात्रियों को एक बड़ा जटका दे दिया था यात्रियों को पता उस वक्त लगा जब टाइटानिक को एक जगह पर रोग दिया गया और इंजन बन कर दिये गए जैसे ही ये खबर फैली कि जहाज टकरा गया है तो लोग यहाँ वहाँ भागने लगे पूरे जहाज पर खौफ का माहौल था जब टाइटानिक आइसबर्ग से टकराया था तो उसने दबाओ के कारण जहाज के नेचले हिस्से की प्लेट्स को चीर दिया था जिससे जहाज के दाई साइड में 300 फीट तक के कीले बाहर आ गई थी कीले बाहर आ जाने से आपस में जोडी प्लेट्स सरग गई और पानी तेजी से अंदर आने लगा वहीं जब जहाज के नेचले हिस्से में पानी भरना शुरू हुआ तो थर्ड क्लास में रहने वाले सभी यात्री उपर की और भागने लगे इस घटना से चिंतित होकर टाइटैनिक के डिजाइनर थॉमस एंड्रियूज ने कैप्टन को बताया कि जहाज के पांच कमपार्टमेंट में पानी भर जुका है और कुछ ही समय में पानी डेक के उपर से बहते हुए एक एक करके सारी कमपार्टमेंट में भर जाएगा इसके बाद सभी लाइफ बोर्ड को बाहर निकाला जाने लगा लेकिन उस समय टाइटानिक पर केवल 20 ही लाइफ बोर्ड मौझूद थी जिसकी कैपेसिटी लगभग 65 यात्रियों की थी लेकिन अफरा तफरी और खबराहट में लाइफ बोर्ड में केवल 28 से 30 यात्रियों को ही चड़ाया गया इस बात पर सवाल भी उठे कि कैप्टन होने के नाते समित को इस बात की जानकारी थी कि जहाज में कितने यात्री हैं और कितनी लाइफ बोर्ड हैं फिर भी कई नावों को बगेर पूरी तरह भरे जाने दिया गया और इसी वजह से ज्यादा लोगों की जाने गई उस राज जहाज पर चारों तरफ हौफ का माहौल था लेकिन इसी बीच वहां मौजूद म्यूजिशियन्स का एक दल अपनी जिंदगी की परवाह ना करते हुए मौद से बेखौफ होकर अपनी आखरी सास तक संगीत की धुनों को बचाता रहा ताकि मरने वाले अपने इचे वाला भाग उपर उठने लगा लगातार बढ़ते दबाव के कारण दो बज कर 20 मिनट पर टाइटैनिक बीच से तूट कर अलग हो गया मात्र दो घंटे 40 मिनट में कभी न डूबने वाला टाइटैनिक अपनी पहली ही यात्रा में अट्लांटिक महसागर की गोद में समा गया था इस दुखत घटना में 1517 लोगों की जाने गई इसमें से अधिकतर लोग डूबने से नहीं बलकि 2 डिगरी सेल्सियस के ठंडे पानी में जमने के कारण मारे गए थे टाइटैनिक के डूबने के दो घंटे बाद करीब 710 लोगों को बचा लिया गया था थे औरी टाइटैनिक की बनावट और उसमें इस्तिमाल किये गए माटेरियल को घटिया बता कर उसे इसका जिम्मदार साबित करती थी लेकिन 2010 में शुरू किये गए एक प्रोजेक्ट के तहट टाइटैनिक के डूबने की असली वजह जानने के लिए शोध करताओं की एक टीम ने लाखो डॉलर के आधुनिक रोबोट्स और हाई डेफिनेशन वाले कैमेरों की मदद से नौर्थ अट्लांटिक ओशियन में रडार तकनिक से स्कैन करके 15 किलोमीटर के क्षेत्र का एक मैप बनाकर टाइटैनिक के हर छोटे बड़े टुकडों की एक लाख पचास ह पोटोज और वीडियो एकटा करके टाइटैनिक के मलबे के हर छोटे बड़े टुकडों का अध्यायन किया और लगभग दो साल की कड़ी मेहनत के बाद सन 2012 में इस टीम ने टाइटैनिक को वर्चुली तयार करके इसके डूबने की असली वजहों को जानने का प्रयास किया टाइटैनिक के डिजाइन और उसको बनाने में इस्तिमाल माटेरियल पर कही तरह के एक्सपिरिमेंट करने के बाद टीम ने पाया कि टाइटैनिक के डिजाइन में कहीं कोई कमी नहीं थी और ना ही उसमें इस्तिमाल किया गया माटेरियल घटिया क्वालिटी का था दरसल इस टीम के मताबिक रिसर्च में पाया गया कि टाइटानिक के डूबने का मुख्य कारण उसकी तेज रफतार थी क्योंकि तेज रफतार से जब आइसबर्ग टकराया तो उससे हजारों टन का दबाओ जहाज के निचले हिस्से पर पड़ा और इससे दबाओ वाली जगह पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई और फिर जहाज के पाँच कंपार्टमेंट में पानी भर जाने से जहाज आगे से डूब गया आज टाइटैनिक का मलबा कैनिडा न्यूफाउंड लेंड से करीब 600 किलोमीटर दूर 4 किलोमीटर नीचे गहराई में पड़ा हुआ है जिसकी तलाश एक अरसे से होती रही है लेकिन काम्याबी 1985 में मिली उसके बाद से अभी तक 700 से भी ज्यादा तैराक इस एतिहासिक मलबे के पास जा चुके हैं हालाकि 100 साल पूरे होने से इसे पानी के नीचे की धरोहर में शामिल कर लिया गया है जिसके बाद टाइटैनिक के मलबे का संरक्षन अब संयुक्त राष्ट्र की सांस्कृतिक कि ये निशान भी खत्म हो जाए लेकिन कोई भी आइसबर्ग उस टाइटैनिक को नहीं डुबो सकता जो करोड़ो अरबो दिलों में तैर रहा है तो दोस्तों आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेर करें फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए एपिसोड के साथ तब तक के लिए अपनी दोस्त नेहा आगर करको दीजे इजासत नमस्कार